हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे youtube channel में। अगर हमारे वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे youtube channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पर हमने एक कढ़ाई में दो चम्मच सौंफ डाल लिए हैं और दो चम्मच धनिया के बीज डालेंगे। साबुत धनिया है, इनको डाल लेंगे दो चम्मच। एक चम्मच सरसों डाल लेंगे, एक चम्मच हम जीरा ले लिए हैं और एक चम्मच पीली वाली मेथी ले लेंगे। इनको अच्छी तरह से दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से भूनेंगे ताकि जब तक मसाले चटकने लगेंगे तो इसका मतलब मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं। तो इन देखिए मसाले चटकने लगे हैं, इसका मतलब अच्छी तरह से भून चुकी है, कलर चेंज हो गए हैं। और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। जब ये ठंडी हो जाएगी तो इनको ग्राइंड कर लेंगे। मोटा बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं बने, थोड़ी बहुत मोटी रहे। यहाँ पर हमने ढाई सौ ग्राम मिर्चें ले लिए, इन्हें अच्छी तरह से धो के कपड़े से सुखा लिए हैं, बिल्कुल पानी नहीं है। और यहाँ पर नींबू ले लिए हैं, छः सात नींबू ले लिए हैं। और मिर्च आप चाहें तो मिर्ची का डंडा तोड़ के बीच से कट लगा सकते हैं, लेकिन हम खड़े मिर्ची बनाएंगे। तो चलिए इसे बनाते हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर हमने एक कढ़ाई रख दी, उसमें दो तीन चम्मच तेल डाल दिए हैं और सारे मिर्चें डाल के फटाफट ढक्कन लगा दिए हैं, क्योंकि मिर्चें बहुत ज़्यादा भड़क रहे थे, क्योंकि हम उसमें से कट नहीं लगाए थे। तो एक मिनट के बाद फिर हम ढक्कन हटा के देखते हैं तो देखिए भड़कना बंद हो गया था और मिर्चें काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं, तो इसलिए हम ढक्कन हटा दिए हैं। अब ढक्कन नहीं लगाएंगे और इन्हें तीन से चार मिनट तक गैस का फ्लेम मीडियम करके इन्हें पकाएंगे ताकि मिर्ची अच्छी तरह से पक जाए। तो देखिए यहाँ पर तीन से चार मिनट हो गए हैं, मिर्ची अच्छी तरह से पक गई है और जितना तेल डाले थे उतना ही तेल बिल्कुल ही नहीं लगा था इस मिर्ची में, काफ़ी सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो हम आधा चम्मच यहाँ पर ले लिए हैं सौंफ, आधा चम्मच है पीली मेथी और आधा चम्मच कलौंजी है। ये थोड़े दाने वाले होते हैं तो थोड़े अच्छे लगते हैं। और जो हम भून के रखे थे मसाले उनको भी पीस लिए हैं। यहाँ पर हम नमक डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी डाल दिए हैं, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम चाट मसाला डाले हैं, आधा चम्मच लाल मिर्च डाल दिए हैं और जो हम नींबू का रस निकाल के रखे थे दो तीन चम्मच वो डाल दिए हैं। अगर आपके पास नींबू का रस नहीं है तो आप यहाँ पर सिरका भी डाल सकते हैं। और इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे। जो मिर्ची में तेल था एक्स्ट्रा हम वो निकाल दिए थे क्योंकि हमें तेल की ज़रूरत नहीं थी, तो इसमें ज़्यादा तेल नहीं लगा था इसलिए हम निकाल दिए। उसे हम सब्ज़ी वगैरह में यूज कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम सारे अच्छी तरह से मिला लिए हैं मसालों को मिर्ची के साथ। जब बीच से कट करके मिर्चें मिलाते हैं तो वो एक दूसरे में मिल जाती, अच्छी नहीं लगती है और जब उसे लंबा टाइम रखते हैं तो नहीं अच्छा लगता है। तो यहाँ गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ठंडी हो जाएगी, फिर हम सर्व करेंगे। तो देखिए यहाँ मिर्ची के थोड़ी सी ठंडी हो चुकी है, अब इन्हें हम सर्व कर लेंगे। आप इसे दाल चावल के साथ, रोटी के साथ, परोठियों के साथ, पकौड़े के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप इसे खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगती है।
और इतने सारे चटपटे मसाले डाले थे तो मिर्चा बिल्कुल नहीं तीखी लग रही थी। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी रोटी परोठियों के साथ दे सकते हैं। हम भी अपने बच्चों को देते हैं, बच्चे खा के बहुत खुश होते हैं। देखिए कोई मिर्चा टूटा फटा नहीं है, सारे वैसे खड़े खड़े ही हैं। आप किसी को देंगे और देने में भी दिक्कत नहीं होती है। तो इस तरह से बना के आप लंबा टाइम रख सकते हैं फ्रिज में, जल्दी नहीं ख़राब होगी क्योंकि पानी वगैरह तो इसमें पड़ा नहीं है और चल भी जाता है लंबा टाइम। तो एक आपसे अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे वीडियो को लाइक और हमारे youtube channel को सब्सक्राइब कर दीजिए। और फिर मिलेंगे किसी छोटी मोटी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। और बनाइए, खाइए, इंजॉय करिए। और मिर्ची का achar आप कैसे बनाते हैं ज़रूर बताना।